Hello everyone, welcome to MYUPSC. Current affairs के रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस MCQs टेस्ट करवाए जा रहे हैं आपको यहाँ पे। यूपीएससी, State PSC या कोई भी अदर कॉम्पिटिटिव exams के आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यह आपके लिए 100% यूजफुल है। अगर आपके सिलेबस में current affairs है, जनरल अवेयरनेस, current affairs, ये आपके काम आएगा। आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और सपोर्ट कीजिए। कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में पूछिए। इन सब का Pdf भी अब आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा तो वहाँ पे आपको इसका Pdf मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप पहले यहाँ समझ लें इनको अच्छे से डिटेल में, अदरवाइज Pdf download करने से फिर आपको समझ में नहीं आएगा इतना अच्छे से डिटेल में। तो मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, और उसके बाद इसको डिटेल में समझिए। और फिर इसका Pdf का नीचे डाउनलोड लिंक भी मिल जाएगा आपको। डेली बेसिस पे पहले हुए हैं उनका, और अब आगे भी आपको इसका Pdf देंगे, प्रोवाइड करवा देंगे। Let's begin. The Nobel Memorial Prize in Economic Science 2022 was awarded to three scientists for their research in which field? ये कहा जा रहा है कि जो अर्थशास्त्र का अभी 2022 में नोबेल प्राइज मिला है तीन अर्थशास्त्रियों को, उन्होंने क्या रिसर्च किया है, किस फील्ड में रिसर्च किया है जिसकी वजह से उन्हें ये नोबेल प्राइज मिला है। देखिए 2012 का जो नोबेल प्राइज मिला है ये तीन अर्थशास्त्रियों को मिला है। कौन है वो तीन? बेन बर्नानके, बेन बर्नानके, सेकंड जो है डगलस डायमंड, डगलस डायमंड को, और जो थर्ड हैं तीसरे फिलिप डायब, डायब विगो को। ये तीनों नाम आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाएंगे। नोबेल प्राइज से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन आते हैं, चाहे कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो। ये तीनों ही एक क्वेश्चन अगर आपका एग्जाम रेलवे, बैंकिंग इस तरीके के एग्जाम हैं तो उनमें पूछा जा सकता है कि ये अर्थशास्त्री कहाँ के हैं। ये तीनों ही जो अर्थशास्त्री हैं ये यूएसए से हैं, अमेरिकन हैं, अमेरिका के हैं। ये किस लिए दिया है इनको? विशेष रूप से वित्तीय संकट के टाइम पे अर्थव्यवस्था में बैंकों की भूमिका के बारे में जो समाज में सुधार है उनके लिए दिया है, या यूं कहें कि वित्तीय संकटों पे इन्होंने शोध किया है, उस, उस वजह से दिया है। नोबेल प्राइज पे एक डिटेल वीडियो आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, कब शुरू हुआ, अब तक कितने इंडियंस को किस फील्ड में मिला। जो नोबेल प्राइज़ का क्वेश्चन आता है वो यही आता है कि किसे मिला और किस फील्ड में मिला और क्या रिसर्च किया। तो आप ये ज़रूर पढ़िएगा, अदरवाइज आपको एक डिटेल्ड वीडियो नोबेल प्राइज़ पे ज़रूर मिलेगा, जल्दी ही मिलेगा। अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज 1968 में शुरू हुआ था और ये पहली बार दिया गया था 1969 में। ये सभी अल्फ्रेड नोबेल से जुड़े हुए हैं और ये छह कैटेगरियां थी। शुरू में 1901 में पांच कैटेगरियों में दिया जाता था और बाद में 1968 में ये छठी कैटेगरी इकोनॉमिक साइंस की ऐड की है। इस क्वेश्चन की बात करते हैं, रिसर्च किस फील्ड में। सो देखिए मैंने बताया बैंक्स एंड फाइनेंशियल क्राइसिस, जो बैंकों और वित्तीय संकट है उसके लिए दिया गया है। उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। सी इसका करेक्ट आंसर है। Consider the following statements with respect to Prime Minister's Development Initiative for North East Region. जो Prime Minister's Development in North East Region की बात है, देखिए डेवलपमेंट एक अलग है और डेवलपमेंट से अब आप अभी रिसेंटली क्या है, जब इलेक्शन आता है तो देखा होगा आपने कि बहुत सारे लगभग सभी पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती है, पब्लिक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए कुछ भी वादे करती है। एक टाइम था जब साउथ में, अभी रिसेंटली की बात है, आपको हवाई जहाज़ की यात्रा करवाई जाएगी, कोई सोने की चैन दे रहा है, कोई स्कूटी दे रहा है, इस तरीके के बहुत सारे अट्रैक्टिव दिए जाते हैं। सो, ये सुप्रीम कोर्ट में भी चला है अभी मैटर। सुप्रीम कोर्ट ने है जो इलेक्शन कमीशन के साइड में ये बॉल डाल दी है। अब इलेक्शन कमीशन ने चिट्ठी लिखी है जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज है उनको और जो चीफ सेक्रेटरी है उनको कहा है कि भाई आप है जो इनको जो डिटेल है हर स्टेट की डिटेल दे दीजिए कि किस स्टेट का फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, कौन स्टेट कितने कर्जे में है। और उन पॉलिटिकल पार्टी से पूछा है, अभी 19 अक्टूबर लास्ट डेट है, 19 अक्टूबर तक उनको बताना है कि आप जो आपका मैनिफेस्टो है, जो आप जिस स्टेट में चुनाव है वहाँ आपका जो मैनिफेस्टो दे रहे हैं उसमें आप फ्री बांट रहे हैं या जो भी दे रहे हैं वो पैसा कहाँ से आएगा और आपका क्या डिटेल प्लान है और इससे स्टेट का जो बजट है, स्टेट के बजट पे इसका क्या असर पड़ेगा, कितना सरचार्ज, ये सब इलेक्शन कमीशन ने पूछा है। और अगर कोई जवाब नहीं देता है तो इलेक्शन कमीशन ये मान के चलेगा कि इनके पास कोई प्लान नहीं था। सो, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखने वाला। अभी जो नेक्स्ट गुजरात, हिमाचल प्रदेश वगैरह में इलेक्शन है तो यहाँ पे देखते हैं क्या आता है निकल के, क्योंकि अगर कोई कहता है फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री राशन ये सब दिया जाता है तो इलेक्शन कमीशन जरूर पूछेगा कि भैया इतना पैसा आप कहाँ से लाओगे।
फ्री का तो वैसे भी मुफ्तखोरी, पूरे देश को मुफ्तखोर बनाना तो ये कहाँ का सही है, क्योंकि अगर सभी फ्री लेने लग जाएंगे तो ये पैसा आएगा कहाँ से। और फ्री बीज का रिजल्ट आपको देखना है तो वेनेजुएला का एग्जाम्पल था लास्ट ईयर, वेनेजुएला की क्या हालत हो गई, बहुत एक अच्छी कंडीशन थी उसकी इकोनॉमिक। अभी रिसेंटली देखा हमने श्रीलंका में, ये सब फ्री बीज की वजह से ही है। तो ये इसको सीरियस लिया है इलेक्शन कमीशन ने। इस क्वेश्चन की बात करते हैं डेवलपमेंट इनिशिएटिव की। It is a central sponsored scheme implemented by the ministry of development of north eastern region. ये सही है, ये पूरा सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, केंद्र सरकार का है, और इसको जो इम्प्लीमेंट करेगा ये ministry of development of north east region ये ही इसको करेगा। हंड्रेड परसेंट ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। देखिए कई बार प्रीलिम्स वगैरह में पूछ लिया जाता है कि इसमें सेवेंटी परसेंट है जो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, थर्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट देगी या कोई और वर्ल्ड बैंक देगा, इस तरीके से आपको कंफ्यूज किया जाता है। तो ये हंड्रेड परसेंट सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। The scheme will provide support to infrastructure and social development projects instead of isolated project. ये बिल्कुल सही है, जो आइसोलेटेड प्रोजेक्ट है उनकी बजाय इस स्कीम में एंड टू एंड जो लार्ज साइज के प्रोजेक्ट हैं उनमें end to end development solution instead of isolated projects, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। दोनों ही स्टेटमेंट इसके करेक्ट हैं। आप इसके बारे में ज़रूर पढ़िएगा, अदरवाइज इसका ये डिटेल Pdf आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कीजिए। चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ये आपका सपोर्ट की ज़रूरत रहे। Karish gas field seen in news is located in, देखिए ये मुद्दा अभी शुरू हुआ है ये इशू, लेकिन ये आगे जाके और बढ़ेगा, और इसकी वजह है कि इजराइल और लेबनान के बीच में, जो इजराइल और लेबनान है इन दोनों के बीच में डिस्प्यूटेड रीजन है ये कारिस गैस फील्ड जो है। अब इसमें क्या किया है कि इजराइल ने जो यूएस बाइंड एग्रीमेंट था, यूएस ब्रोकर्ड एग्रीमेंट जो लेबनान के साथ था, उसको सेटल करने के लिए ये लॉन्ग डिस्प्यूट था maritime border Karish gas field का। इस पे एक्चुअली क्या है, इजराइल ने यहाँ पंपिंग भी शुरू कर दी है। दोनों के बीच में डिस्प्यूट है, लेकिन इजराइल ने यहाँ गैस की पंपिंग शुरू कर दी है, इसीलिए ये और बढ़ेगा मैटर है जो। और ये कहाँ पे है कारिस गैस फील्ड, ये है ईस्टर्न मेडिटेरेनियन सी में है। इसको आप ज़रूर मैप में देखिएगा, गूगल पे मिल जाएगा, अदरवाइज इसका Pdf में आपको प्रोवाइड करवा देंगे। With reference to International Monetary Fund IMF, देखिए अभी रिसेंटली आईएमएफ ने कहा है जो आईएमएफ ने कहा है अभी रिसेंटली, ये कहा है आईएमएफ ने कि दुनिया को भारत से सीखने की ज़रूरत है। और उसने कहा है कि जो डिजिटल कैश ट्रांसफ़र स्कीम है वो एक पूरे वर्ल्ड को सीखने की ज़रूरत है। और आईएमएफ ने कहा है कि ये एक अच्छी बात इसमें यह है कि एक तरीके से स्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है, संरचनात्मक सुधार हुआ है। और आईएमएफ ने यह भी कहा है कि अगर इसको और अच्छे तरीके से स्ट्रक्चरल डेवलपमेंट कंटिन्यू रहता है इंडिया में तो बहुत जल्दी इंडिया है जो आने वाले टाइम में जल्दी 10 ट्रिलियन की इकोनॉमी को टारगेट को अचीव कर सकता है। और ये कहा है किसने, जो डायरेक्टर आईएमएफ का है, इसका जो मेन इकोनॉमिक को देखता है, मेन इकोनॉमिक एडवाइजर वगैरह हैं, अर्थशास्त्री, जो पियरे ओलिवियर गोरिंचस है, उसने कहा है कि दूसरे देशों को भारत से सीखने की ज़रूरत है। इसकी जो एमडी है आईएमएफ की, क्रिस्टालिना ने भी यही कहा है कि मंदी के दौर में भी भारत ने एक उच्च स्थान बरकरार रखा है, एक उज्जवल जगह रहा है, जबकि भारत ने बहुत सारे कंट्रीज़ को ये जो वैक्सीन है ये भी फ्री में दी थी और कई लोगों को मदद किया। इसके बाद भी भारत की इकोनॉमी है जो बाकी देशों के जैसे क्राइसिस नहीं आया है। इसकी बात करें क्वेश्चन की, आईएमएफ का ये क्वेश्चन इसीलिए चर्चा में है, it is specialised agency of UN, ये सही है। जो आईएमएफ है ये यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है। It provides financial support and resources to the member countries to meet short term and medium term balance of payment problems, ये सही है स्टेटमेंट दूसरा, because जो आईएमएफ है ये क्या करता है, फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म, शॉर्ट और मीडियम टर्म दोनों का है जो फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करवाता है। करेक्ट पूछा गया है, सी इसका सही आंसर है। लगभग 40% ऐसे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है और वो वीडियोस देख रहे हैं, तो मेरा उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। The joint military exercise titled the Ulchi Freedom Shield, देखिए यहाँ आपको बेस्ट क्वेश्चन प्रोवाइड करवाने की मेरी कोशिश रहती है कि टू the point आपके एग्जाम से रिलेटेड हो और हर एग्जाम में आपके काम आए, इसलिए मैं इतना डिटेल में बताता हूँ कि क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि डायरेक्ट एज it is कि सभी एग्जाम में आ जाएगा, किसी एग्जाम में क्वेश्चन का लेवल ईजी रहेगा तो किसी में टफ रहेगा, तो उसी को देख के मैं इसको डिटेल में समझाता हूँ आपको। क्वेश्चन है जो जो उल्ची फ्रीडम शील्ड है ये अभी चर्चा में है। ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज किसके बीच है? देखिए नॉर्थ कोरिया है, उसने अभी जापान की तरफ कोई मिसाइल छोड़ दी थी, जो जापानी जो सी है उसमें जाके ये गिरी थी मिसाइल है जो। अब उसके बाद से क्या हुआ है, साउथ कोरिया और यूएस ने ये एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज किया है और इसकी खासियत क्या है, लाइव फायर एक्सरसाइज। इसमें लाइव फायर एक्सरसाइज भी किया है, थाउजेंड्स ऑफ ट्रूप्स इसमें इस ड्रिल में इन्वॉल्व हैं ट्राई सर्विस के, और ये अभी हुआ है उल्ची फ्रीडम शील्ड।
ये नॉर्थ कोरिया का जो मिसाइल टेस्ट है उसके अगेंस्ट में किया है अमेरिका और साउथ कोरिया ने। आप चाहें मैप में अमेरिका, ये साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया और जापान का जरूर देखें लोकेशन कहाँ है। इससे आप में एक जनरल अवेयरनेस का डेवलपमेंट होगा जो हर एग्जाम में आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आएगा। Which of the following temples is not built during the reign of Cholas? Cholas के टाइम पे कौन सा टेम्पल नहीं बना है? बृहदेश्वरा टेम्पल इन तांजोर। देखिए Brihadeeswara temple in Tanjore was done by Rajaraja first. So ये भी चोल डायनेस्टी के टाइम पे ही बना है। गंगाईकोंडा टेम्पल इन गंगाईकोंडा चोजापुरम, ये भी है जो किसने बनवाया था? ये राजेंद्र फर्स्ट के टाइम पे बना है, राजेंद्र फर्स्ट के टाइम पे बना है। जो ऐरावत, ऐरावतेश्वर टेम्पल है दारासुरम में, ये, ये भी किसके टाइम पे बना है? ये पांड्या एम्परर थे, इनके नहीं, ये है जो ऐरावतेश्वर टेम्पल है, ये दारासुरम ने ब, में बना है। ये किसने बनाया था? ये राजराजा थर्ड के टाइम पे बना है, राजराजा थर्ड के टाइम पे बना। तो ये भी चोल जो डायनेस्टी है उसी के टाइम पे बने हैं ये सारे जितने भी बड़े बड़े टेम्पल हैं। जो मीनाक्षी टेम्पल है मदुरई में, ये मीनाक्षी टेम्पल मदुरई में, ये चोल वंश के टाइम पे नहीं बनना, ये पांड्या के दौर में बना है, पांड्या के पांड्य वंश थे उनके टाइम पे बनाया था ये कुलशेखरन फर्स्ट ने, कुलशेखरन फर्स्ट ने बनाया था। ये आप जरूर ध्यान रखिएगा, ये चर्चा में इसलिए क्वेश्चन आपको करवाया जा रहा है इतना डिटेल में, ताकि आपको ये टेम्पल का भी ध्यान रहे कौन सा कहाँ है और किसने बनाया है। Living planet report was released by which of the following organisation? जो एलपीआर है लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट, देखिए इसमें क्या होता है, इसमें रिपोर्ट, ये रिपोर्ट मेजर करती है कि जो स्पेसीज हैं वो कैसे रेस्पॉन्ड कर रही है pressure in the environment due to biodiversity loss, climate change, biodiversity loss हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आइस मेल्ट हो रही है, तो इन सब की क्या स्पेसीज पे क्या रेस्पॉन्ड है, इस प्रेशर को जो स्पेसीज है वो कैसे चल रहा है उनका इसके रिलेटेड में, तो इसको मेजर करती है क्या रेस्पॉन्ड है उनका। और ये रिलीज किसने किया है? Living planet report, World Wildlife Fund. ये यूपीएससी Prelims में, यूपीपीसीएस में, एमपीपीसीएस में, आरपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार और ये रिपोर्ट आती है तो ये चर्चा में है। अभी भी इसका करेक्ट आंसर है और इस रिपोर्ट में बहुत चिंताजनक रिपोर्ट आई है, ये अच्छी रिपोर्ट नहीं है। क्लाइमेट चेंज सभी जगह है और जो डेवलप्ड कंट्री है वो इसमें ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं।
India's first slender loris sanctuary is located in which of the following state. देखिए ये क्वेश्चन आपके अपकमिंग जो एग्जाम है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इनमें ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। आप ये हंड्रेड परसेंट इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि ये इंडिया का ऐसा पहला है स्लेंडर लोरिस सेंचुरी। और ये जो स्लेंडर लोरिस है ये क्या है, जो बंदर हैं उनके पूर्वज, इन्हीं को कहा जाता है बंदरों का पूर्वज स्लेंडर लोरिस। और ये अभी शुरू किया है, देखते हैं इसको बचा पाते हैं या नहीं, क्योंकि ये थ्रेटन्ड है, काफ़ी कम बचे हैं। और ये शुरू किया है अभी तमिलनाडु गवर्नमेंट ने, तो तमिलनाडु इसका करेक्ट आंसर आएगा। भारत का पहला स्लेंडर लॉरिस सेंचुरी तमिलनाडु में, और ये तमिलनाडु के दो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे शुरू किया है, ये कवर किया है इन्हीं के लिए। ये डिस्ट्रिक्ट आप मैप में देखिएगा और इनको कहीं लिख लीजिए, ये दो डिस्ट्रिक्ट है, करूर और डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट है एक तमिलनाडु के। इन इनमें इन, इन ये इन डिस्ट्रिक्ट्स में कवर करेगा लगभग eleven thousand eight hundred six hectare में ये बनाया जा रहा है। ये पहला है देश का, इसलिए ये क्वेश्चन और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। भारत और श्रीलंका में पाया जाता है ये जो स्लेंडर लोरिस है, छोटा होता है, देखिएगा इसकी फोटो, पतला होता है थोड़ा। Consider the following statements with respect to NASA's dragon fly mission. NASA का जो ड्रैगन फ्लाई मिशन है उसकी बारे में है। क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन की करेक्ट क्या है। It is mission to reach the Jupiter's moon Titan. देखिए ये जो टाइटन है ये जुपिटर का मून नहीं है, it is Saturn's moon. So ये गलत है। ये जो टाइटन है it is Saturn's moon, Shani का है ये उपग्रह। Titan is the second largest moon in the solar system with an atmosphere and liquid on its surface like Earth. तो ये सही है। जो सेकंड लार्जेस्ट है टाइटन, सबसे लार्जेस्ट कौन सा है ये माइंड में आता है हमारे कि सबसे लार्जेस्ट कौन सा है फिर। सो सबसे लार्जेस्ट जो है वो है गैनीमेड, ये सबसे लार्जेस्ट है। करेक्ट पूछा है तो बी इसका करेक्ट आंसर है। Annie Ernaux, Annie Ernaux, Annie Ernaux है ये, अर्नॉक्स नहीं है, Annie Ernaux the winner of 2022 Nobel prize, Nobel prize in literature, साहित्य में जो नोबेल प्राइज मिला है एनी एनॉक्स को, ये ऑथर हैं, किस देश से हैं, किस कंट्री से हैं एनी एनॉक्स। सो ये फ्रेंच राइटर हैं, इनके कई और भी चर्चित इनकी बुक्स वगैरह रही है एनी एनॉक्स की, ये नाम आप ध्यान रखिएगा।
जो लिटरेचर में मिला है। इसके बारे में आपको जैसा मैंने बताया डिटेल में पूरा वीडियो इसका करवाऊंगा मैं अच्छे से आपको नोबेल प्राइज़ पे। बाकी आप ध्यान रखिएगा एनी एनॉक्स है, ये फ्रांसिस है और इनकी कई बुक्स भी पहले चर्चा में रही है। 1993 से ये बुक्स लिख रही है। पहली बुक इनकी जो 1993 में थी जनरल टू डे हॉर्स, यहाँ से, और इन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी है, थिंग्स सीन वगैरह काफ़ी चर्चा में रही है। सी इसका करेक्ट आंसर है। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Pdf download करने का लिंक नीचे मिल जाएगा, आप Pdf download कीजिए। All the very best, thank you very much, good luck.